इंडिया स्पोर्ट संग के राष्ट प्रधान सुनील गुपता सीमा भारदवाज के सेक्टर दोस्थित गर पहुँचे और मीडिया से रूबरू होते हुए उन्होंने बताया कि हमारा मुख्य उदेश्य देश के कोने कोने में रहने वाले खिलाडियों को प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी द्वारा खिलाडियों के लिए चलाई जा रही योजनाओं के प्रती जागरो करना है उन्होंने बताया कि पहले अरजुन वाडी खिलाडियों को 5,000 रुपे की राशी प्रदान की जाती थी जो कि अब बढ़ाकर 25,000 रुपे कर दी गई है भीम वाडी को प्रदान मतरी मोदी जी बने हैं, खेल मंतरी विजय बने हैं, उन्होंने पूरे जेश के अंदर खिलाडियों के लिए काम करना शुरू चाहरा है, जैसा है कि आपको पता है, अभी तक हमारे जेश के अंदर जो आर्जुन वाडी थे, उनको किवल 5,000 रुपे महिना गोर्र खिलाडी को एक लाख रुपे मिलता था, वो 5,000 कर दिया, और जो कपड़ी के खिलाडी हैं, उनको हर सरकारी नोकभी के अंदर 3% का आरख्शन दे दिया, स्कूल गेम में जो बच्चे खिलते हैं, जो स्कूल्स अथोटी ऑफ इंडिया के अंदर रेजिस्टर्ड हैं खिला उनके लिए पांच लाख रुपे मेडिक लेम के फ्री पास खर दियें, जो लागू हो गए, उसको बताने के लिए, के जगा जगाओं के अंदर, जिन खिलाडियों को पता नहीं है, गोर्मिन की नीती का, वो नीती हम बता रहे हैं, ताकि उसका वो लाब उठा सकें, पूर जहां बच्चे जो हैं, वो आगे बढ़ें, खेलें, पढ़ाई करें, और नशे से दूर रहें, मेरा मानना यह है, मेरा निवेजदन भी यह है, सरकार यह है, कि जो खिलाड़ी इस्टेट लेबल बर, या जिलास्तार बर, या नैस्ट्रल लेबर बर, किसी भी खेल में गोल डालने का अधिकार होना चीए, ताकि इस प्रेंटेशन में खिलाड़ी, अच्छे आजमें को चेर्मेन या डिप्टी चेर्मेन चुन चकेए कैमरा मैन बलविंदर आरे के साथ, कुल्दीब कुमार की ब्यूरो रोपोर्ट, नाशनल बस के लिए